अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है आप सबका? इंशाअल्लाह ताला ठीक होंगे, हम भी ठीक हैं। आज मैं बना रही हूँ समोसे। ये मैंने घी लिया, दो ढाई चम्मच घी के शामिल करूँगी, कढ़ाई में डालूँगी। ढाई चम्मच मैं घी के कढ़ाई में डालूँगी। और उसमें एक अदद मैंने छोटा छोटा प्याज लिया, छोटा सा, और इसको अच्छी तरह भून लूँगी। जैसे ही अच्छी तरह हल्का सा भुन जाएगा, इसका हल्का सा कलर बदलेगा तो फिर इसमें मैं शामिल करूँगी बाकी चीज़ें। ये देखिए अपना हल्का सा उसका कलर बदल रहा है। इसमें शामिल किया नमक, थोड़ा सा नमक शामिल किया इसमें। एक तरफ मैंने रखे हुए हैं आलू उबालने के लिए, वो भी आपको दिखाती हूँ। चिकन और आलू की, आलू के समोसे बने, बनाएंगे, समोसियाँ जो होती है छोटी। ये देखिए इसमें मैंने चिकन शामिल कर दिया, आधा किलो मैंने चिकन लिया था, चिकन का कीमा, आधा किलो चिकन का कीमा लिया है। ये देखिए बहुत अच्छी तरह ये पक रहा है, कीमा जल्दी पक जाता है चिकन का। और इसमें मैंने शामिल कर दिया है लहसुन, अदरक और सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट बना के रखा हुआ था। अब मैं इसको अच्छी तरह कीमे को भी भून लूँगी। ये देखिए अच्छी तरह बन गया कीमा। एक तरह मैंने आलू रखे हुए हैं कुकर में, कभी आलू गल जाए। इसमें शामिल करूँगी मैं सुरख मिर्चें, नमक और धनिया पाउडर, थोड़ा सा ज़ीरा शामिल करूँगी इसमें। ये सुरख मिर्चें मैंने शामिल कर दी हैं।
ये सूखा धनिया मैंने शामिल कर दिया इसमें। जी, इसमें धनिया शामिल किया। अब मैंने थोड़ा सा इसमें ज़ीरा शामिल किया। अब इसको अच्छी तरह ज़रा भून लूँगी। दूसरी तरफ़ बच्चों ने उतार के आलू उसको छील रहे हैं। ये थोड़ा सा मैंने दही शामिल किया था इसमें और ये गरम मसाला शामिल किया। अब इसमें मैंने चिली सॉस थोड़ा सा और कुटी मिर्च शामिल की है। ये सोया सॉस शामिल कर रही हूँ। नहीं, ये भी चिल्ली सॉस शामिल किया मैंने। अब सोया सॉस सिरका शामिल कर रही हूँ इसमें थोड़ा सा। अब मैं इसमें शामिल करूँगी आलू, जो बच्चों ने पीस दिए, मैश कर दिए। ये देखिए, आलू मैश कर दिए हैं बच्चों ने। ये मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। इसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी आपस में और नीचे से चूल्हा बंद कर दूँगी। ये देखें, मैंने मिक्स कर लिया और बहुत अच्छा बना, बन गया मिक्सचर समोसों का। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। मस, ये पट्टियाँ मैंने मंगवाई थी बाज़ार से और एक एक करके निकालेंगे इसको। ये देखें, ऐसे भर के इसको मसाले को।
ऐसे करके समोसा बना लेंगे। ऐसे ही समोसे बना के मैं आपको दिखाती हूँ बाकी के। ये देखिए हमने समोसे बना लिए, बहुत अच्छे बन गए हैं। अब इसको तलते हैं, घी में तलेंगे। इसको घी में तलते हैं अब। ये देखें, ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, बहुत ही मज़े के बनते हैं ये समोसे, क्योंकि रोज़ों में बनाना आसान हो जाता है। पट्टियाँ लाएँ और मज़े से बनाएँ। देखिए कितने अच्छे बने क्रिस्पी से। आप हमारे होम रूटीन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स दें। खुश रहें, खुशियाँ बांटें। अल्लाह हाफिज़।